देव भूमे में बारिश के साथ आंधी तूफान और उलावरष्टी की आशंका बनी हुई है इसको लेकर मौसम विभाग ने औरेंज अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग की माने तो 24 और 25 माई को प्रदेश के कई इलाकों में हवाओं की गती 60-70 किलोमीटर प्रती घंटा रहने का अनुमान है ऐसे में लोगों को थोड़ी सावधानी बरतने की ज़ुरत है मौसम विज्ञान केंद्र देहरादून के निदिशक विकरम सिंग ने कहा कि प्रदेश के मौसम को देखते हुए 24 और 25 माई को औरेंज अलर्ट जारी किया गया है क्योंकि इस दोरान अनेके स्थानों पर आंधी तूफान के साथ उलावरिस्टी और बारिश की संभावना है इस दोरान हवाओं की गती 60 से 70 किलोमेटर प्रती घंटे रहने का अनुमान है इसके वज़े से पेड़ों के तूटने और कच्चे माकानों की उख्षती पहुँच सकती है विकरम सिंग ने कहा कि चारधाम यात्रा में जा रही यात्रियों को भी मौसम को देखते हुए एहतियाद परतनी की जरूरत है तिर्थ यात्री बारिश से बचाओ के लिए अपने समुचित तयारी करके ही आगे बढ़ें 24 की राज से तो वहां पर थोड़ी बहुत बरबारी भी जो है हायर इमाले रिजेंस में देखने को मिलेंगी तो इसी तरह का वैदर ये तीन से चार दिन रहने वाला है 27 से जो वैदर एक्टिविटियों कम हो जाएंगी और मोसम साफ होना शुरू हो जाएगा तो यही मैं आभी कहना चाहूँगा नमस्कार मधिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेदन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है योजना से जुड़ी अधिक चानकारी योजना से जुड़ी अधिक चानकारी हेलप लाइन नमबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल निउस आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल निउस